नमस्कार जारकन की खबरों में आप सुभों का स्वागत है आए जानते हैं आज की तमाम बड़ी खबरों को इस जब पहले आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लिस चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन को प्रिस कर दिजे ताकि खबरों का अपडेट आपको मिल बढ़ते हैं खबरों की ओर में बढ़ते हैं और सरकार को किसानों की मांग को पुरा करने के लिए बाहर से अलग-अलग प्रकार के खाद का इंपोर्ट करना पड़ रहा है केंद्री मंत्री मंसुख माडविया ने कहा कि अंतराष्ट बजारों में खाद की बर्दी कीमतों के बावजुद प्रदान मंत्री नर्द मोदी ने फैसरा किया है कि सरकार खाद की कीमतों को बढ़ाने के बजाए उन पर मिलने वाले सबसीडी को बढ़ाएगी ताकी किसानों की लागत में होने वाले बडुत्री को रोका जा सके और उनके मुनाफे में बडुत्री की जा सके मंसुख माडविया ने बताया कि यूरिया पर मिलने वाले सबसीडी को 1500 रुपिय से बढ़ाकर 2000 रुपिय परती बोरी कर दिया गया है मन्सुग मारिवा ने बता कि इस रवीप सिजन में प्रदान मंतरी द्वारा किसानों को खात पत दी जानने वाले सबसेड़ी की रूप में कूल अठासी जार करोड रूपे खर्च किये जा चुके हैं राइज भर में सिर्फ राची से मिले नए मामले एक्टिव कैस 100 के पार आने वाले तिहारों में अब सरकार और ज्यादा अलट रहेगी स्वास्थ विभाग के जारी आंकड़ों के अनुसार 17 अक्टोबर की रात 9 बजे तक राज में 123 एक्टिव मामले हैं वहीं 7 नए संक्रित मरीजों की पुष्टी भी हलांके 8 मरीज ठीक भी वे लेकिन राजधानी राची के लिए चिंता का विशे है साथ नए संक्रित सिर्फ राची से ही मिले हैं जबकि यहां एक भी रिकावरी नहीं है 24 गंट में बाकी 23 जिलों में एक भी मामले दर्ज नहीं है वहीं रिकावर होने वाले 8 लोग में से 4 पुर्वी सिमूम तिन खुटी और एक देवासे है ज़ारकन के कई इलाकों में हुई अच्छी बारिस बंगाल की खाड़े में एक नए लोग प्रिस्यस सिस्टम के कारण सुमारकू राज के कई जिलों में अच्छी बारिस वी राची के अलावा उतर पुर्वे के दुमका, गोड़ा, साहबन, पाकूर समित कई अस्थान पर दीन में और शाम को भी अच्छी बारिस भी मोसम केंदर के बेग्यानिक अभिशिक आनन्द के मुताबिक रैवार को बंगाल की खाड़े में एक नया साइकलोनिक सर्कूरिशन बना था जो सुमारको और गहरा होता हुआ लोग प्रिसर सिस्टम में बदल गया अभी यह सिस्टम बंगाल की खाड़ी और उत्री और इसा के 30 छेत्रे में इस्थित है सिस्टम बंगाल की खाड़ी से दक्छिन पूर हवा को खिच रहा है इस वज़ा से वतावरन में नमी बढ़ गई है और इसका असर जार्खन के उत्तर पूर्व, उत्री और मदिभाग में ज्यादा दिख रहा है उन्होंने बताया कि मंगलवार को यानि आज भी जार्खन के कई हिसों में भारी बारिस हो सकती है अभी परभावी लोग प्रेशर सिस्टम का असर 21 अक्टूबर के बाद कम होगा और 22 अक्टूबर से एक बार फिर से अस्मान साफ हो जाएगा और धूप निकलेगी मोसम पुर अर्वान में बताया कि मंगलवार को भी मेग गरजन और बजरपात के असार है जारकन में मद्दाता सुची में नाम जरुवाने के लिए चलेगा विसिस अभ्यान एक नौबर से फोटो मद्दाता सुची में मद्दाता अपना नाम जरुवा सकेंगे इसे लेकर एक नौबर से विसिस संचिप्त पुन्रक्षन कारिकरम को सुरुवात हो सकेगी वैसे लोग जिनकी आयू एक जनवरी 2022 को अठारो वर्स पूरा हो रहा हो या अधिक हो तो मत्रदता सुची में निबंदन करा सकते हैं मत्रदता सुची में निबंदन के लिए दावा यंग आपति दर्जकर्ण की अवधी 1.9.2021 से लेकर 3.9.2021 तक है जो परपत्र 6 के माध्यम से आविदन कर सकते हैं निर्वाचक निमंदन पदादिकारी करे आले, साहिक निर्वाचक निमंदन पदादिकारी करे आले एंग BLO से प्राप्त किया जा सकता है, जो निशूलक है, परपत्र मुखे निर्वाचन पदादिकारी जारकन की बेवसाइट पर भी उपलब्ध है, सभी परकार के आविद पर क्या जा सकता है। पर क्या जा सकता है। पर क्या सकता है। पर क्या सकता है। प्यास प्लांट लगाने का काम पूरा हो चुका है। जबकि 22 अन हस्पितालों में प्लांट लगाने का काम परगती पर है। इस महिने के अंद तक इसके पूरा हो जाने की उमिद है। इन में से 38 पी-म उक्सिजन प्लांट पी-म केर फंड के जरीए स्थापित किये गए हैं। जबकि बाकी 34 यानी कूल 75 अक्सिजन प्लांट राय सरकार, कॉर्पोरेटर, संस्थाओं और संस्थाओं द्वारा उपलत कराए गए फंड की मद से तयार हो रहा है। नेशनल हेल्थ मीशन के निदेशक भुनेज प्रताब सीका कहना है कि कॉरोना की दुषी लहर के दोरान उक्सिजन की कमी से जिस तरह की प्रतिस्तियां पैदा हुई थी। वैसे अपात इस्तिती अगर भुष में कभी आए तो उससे निपटने में जारकन के हस्पिताल सक्चमोंगे हैं। प्रताब की योजना बना रही है ताकि निजी टांसपोर्टरों को टक कर दी जा सके। अईसा हुआ तो बिहार और जारकन के बीच ऐसे कई रूठों पर सरकारी बसों का परिचालन सुरू हो जाएगा जहां अभी सरकारी बसे नहीं चलती है। हिमाचल परदेश में जारकन के सर्मिकों से मारपीट के बाद वापस घर लोटे 61 मैदूर, 4 जथों में हुई वापसी। हिमाचल परदेश के किनोर जिला से जारकन के सर्मिकों के साथ मारपीट की घटना के बाद मैदूरों का जारकन घर वापसी लोटने का सिलसला ज़ारी है। हिमाचल परदेश सर्मिकों ने वापस लोटने की गोहर लगाए थी। हिमाचल परदेश के सर्मिकों ने वापस लोटने के बाद सर्मिक एतवा मुंडा ने बताय की और भी समुह वापस आने की दयारी कर रहे हैं। जारकन में भी चलेगी ब्लेट ट्रेन सर्मिका काम पूरा। जारकन वाश्यों के लिए बड़ी खुश खबरी है। हवडा की यात्रा काफी कम समय में संभाव हो सकेगी। जनकारी का अनुसार वरानसी हवडा ब्लेट ट्रेन प्रोजेक्ट के लिए सर्वे करने का काम पूरा करने की जिम्यदारी निजी एजनसी ग्रोवर इम्का प्राइविट लिमिटेट को सुपा गया है। सर्वे टीम के विशेशक्यों ने सर्वेक्चन किया। ज़ारकन के लातिहार में पुलिस को मिली सफलता 5 लाग का इनामी नक्सली ग्रपतार। ग्रपतार विक्ति ने अपनी पाचान भगपा माववदी के रूप में 6 3 कमानडर किसो सिंग के रूप में बताई जिसके सीर पर 5 लाग रुपी का इनाम था। पुलिस अधिक्चक अंजनी अंजन ने बताया कि गरपतार महावादी अगावी पंचाई चुनाओं से पहले सुरक्षा कर्मियों को नुक्सान पहुचाने की इरादे से उन पर नजन रखे वे थे पुलिस अधिक्चक विपुल पांडी के नेतित में एक पुलिस टीम ने कुमडी गाउं के पास आंती खेद जंगल में तलास अभियान चलाया और पुलिस को देखर भागने की कोशिस कर रहे हैं एक वेक्ति को गरपतार कर लिया जिले के विविन थानों में उसके खिलाब 13 से अधिक मामले दर्ज हैं जिसमें गारू परखंड के परखंड विकास पता अधिकारी का आपहरन करने का मामला भी सामिल है जारकन टेकनिकल युनिवर्सिटी में नियुक्तियों पर ग्रहन नहीं शुरू हो सके पाँच विभाग जानिये क्या है वज़न बिस्विदाले में परति नियुक्त पर रेश्टार और अन्य पतेदेकारियों का अलावा समिदा पर सिख्षकों की नियुक्ति के लिए जो विग्यापन निकाला गया था वह मामला अभी भी लंबित है बिस्विदाले की कायर कायनी की और से गठित नियुक्ति समंदी चैन सिमिती में राजपाल और उच्च तक्निकी सिख्षा एंकोसल विकास विभाग की और से एक एक परतिनीदी को मनुनित क्या जाना है यह मार्च सही लंबित है एक्ट के मुताबिक बिस्विदाले प्राधिकार समिता पर अधिकताब एक वर्च के लिए समिता पर निक्त कर सकता है इसी प्रवधान के तरथ बिग्यापन जारे क्या गया था लेकिन एक्ट में संसोधन के कारण बिहित प्रवधान एक दुसरे के विरोधा भासी हो गये एक्ट के सेक्षर उनेश में संसोधन क्या गया है लेकिन अन्य धाराओं में जहां न्युक्ती समंदी उलेख है उनमें संसोधन नहीं हुआ है ऐसे में संसोधन को जब तक कुर्णा अस्थापित नहीं किया जाएगा तब तक न्यूक्ती प्रक्रियाबादित होती रहेगी विश्वी दाले में सिक्ष को और सिक्ष के उत्तर कर्मियों को मिलाकर बिरान्वे पद स्युक्रित है इनमें पिछले चार वर्सों में कुलपती को छोड़ अनि किसी पद पर नियमित न्यूक्ती नहीं भी है उच्च तकनिकी सिक्षा एंकोसल विकास विभाक्कियों से यूटी को अब तक अरक्षन रोस्टर भी उपलब्द नहीं कराया गया है निक्ती नहीं होने के कारण उच्च से मन्याता समंदी निरक्षन कारी भी नहीं हो पा रहा है जिसके कारण भोष में जे यूटी की मन्याता पर भी संकठ है इतना ही हमें दिजे जाजत नमसकार